तो ने माजी का सारा धर्म फ्रेश्ट कर दिया गलती तो सारी छोटी बहु की है दिल छू लेने वाली कहानी सास की बिगड़ती स्थिती को देखकर तनू दुखी थी वह माजी को भरपुर सुख और आराम देना चाहती थी पर घर में काम इतना अधिक रहता था कि वह चाह कर भी माजी की सेवा के लिए पूरा समय नहीं निकाल पाती थी जब से एक दुर घटना में आभा के पैर की हटी टूटी वह सामाने नहीं हो पाई थी चुकि आपरेशन द्वारा पैर में नकली हटी डाली गई थी जो उन्हें जब तक बेचैन कर देती और वह दर्द से घटो कराती रहती कहती बहु डाक्टरों ने मेरी पैर में तलवार तो नहीं डाल दी बड़ी चुप रही है दोनों बेटे उन्हीं विश्वास दिलाती की वे उनके पैर का आपरेशन दोबारा से करा देंगे चाहे कितना भी रुपिया क्यों न लग जाए आवा जुझला उन्ती मेरे भूड़े जिस्म को कितनी बार कटवाओगे साल भर से यही गश्ट तो भोग रही हूँ पहले दुरगटना फिर आपरेशन कब तक विस्थर पर पढ़ी रहूँगी डाप्टर से जब उनकी परिसाने बताई जाती तो वे आस्वासन देते की उनका ऑपरेशन सम्पून रुप से सफल हुआ है उन्हें धीरे धीरे सहन करने की आदत बढ़ जाएगी आभाबेत के सहारे धीरे धीरे चल कर अपने बेहत जरूरी काम निप्टाती परंतु उनका हर काम बड़ी मुश्किल से होता था वा रसोई घर में जाने का परियास करती तो छोटी बहु तनु उन्हें सहारा देकर वापस उनके बिस्तर पर ले आती और थाली परोस कर उन्हें वहीं बिस्तर पर दे जाती बेटे कहते मा दो बहु के होती हुई तुम्हेरा सोई में जाने की क्या जरूरत है आभा दुखी स्वर में कहती कब तक बहु पर बोज बनी रहूंगी बेटों ने मा की सेवा करने के लिए एक नौकरानी की विवस्ता कर दे प्रंतु बड़ी बहु लीना के काम ही इतने अधिक हो जाती की नौकरानी को आभा की तरफ ध्यान देने की फुरसत ही नहीं मिल पाती थी लीना चाहे कुछ भी करे उसकी खिलाब बोलने की हिमत पूरे घर में किसी के अंदर नहीं थी क्योंकि वो धनी घर से आई थी घर में आधुनिक सुविदाओं के साथ नफ्रीज रंगीन टेलिविजन और उस कुटर आधी समान अपने साथ लाए थी नगत रुपे भी इतने मिले थी कि छट पर बड़ा कमरा उसी से बना था घर के लोगों के दब उपन का भरपुर लाब लीना उठा रही थी वो घर के कामों में हाथ ना बटा कर अधिकान समय उपर अपने कमरे में रहती थी और नोकराने लीना को पकार कर उपर ही अपने लिये चाय बच्चों का दूद मांगाती रहती तनू ने नोकरानी पर सकते बढ़ती तुम्हें माजी की सिवा करने के लिए रखा गया है तो वही करो फालतू का काम क्यों करती हो लीना तनू की बात से चिट गई तनू का मायका उसके मुकाबले कुछ भी नहीं था फिर जब घर के लोग कुछ नहीं कहते तो वह कल की आई छोकरी कौन होती है मुँछ लाने वाले लीना ने उपर से ही लड़ना सुरू कर दिया कि छोटे बच्चों का साथ होने के कारण नोकरानी की जुरुरत उसे अधिक है ना कि माजी को घर में उटना पड़े इस डर से माजी ने सबसे कह दिया कि वह बगैर नोकरानी के अपना काम चला लेगी उनका काम ही कितना होता है तनु को सास में अपनी मा नजर आती वह उन्हें खिसिट कर पुजा का कमरा धोती वह कपड़े धोती देखती तो दुखी हो जाती वह जो जठानी से भी लगाव रखती और पूरे परिवार की एकता बनाये रखने की भरसक परियास करती थी मगर नेना की नजरों में तनु उसी दिन से आँख की किरकिरी बन गई थी वह उसकी खिलाफ बोलने का मौका ताक थी और जब मौका मिलने पर बोलना सुरू करती तो उसकी सातों पुस्तों को कोश डालती तनु फिर भी सांत बने राकर अपने आपको समान बनाये रखने की कोशिस करती रवी कहता तुमने भावी के खिलाफ बोलकर उनसे दुस्मनी पाल ले जब भाईया कुछ नहीं कहते तो तुमने क्यों कहा मुझसे माजी का कष्ट देखा नहीं जाता फिर नौकरानी माजी के लिए रखी गई थी इस घर के मालिक हम नहीं भाईया भावी हैं वे जू चाहें कर सकते हैं रवी ने अपनी लाचारी दिखाई यद पी वह माँ को बहुत चाहता था पर उनके सुक आराम के लिए कुछ कर भी तो नहीं सकता था क्योंकि उसका वेतर बहुत साधारण था वो माँ से आराम करने को कहता पर वह पूरे दिन पिस्तर पर पड़ी उप जाती वह दुर घटना से पहले की अपने दिन चरिया में अब भी उसी प्रकार जीना चाहती थी एक दिन रवी ने अपनी माँ को पूजा घर की सफाई करते देखा तो सकती दिखाते हुए बोला मा मिट्टी पत्थर के इस भागवान पर फालतू का विश्वास करना छोड़ दो तुमने इनकी इतनी अधिक पूजा की इन पर आँख मूद कर भरोसा किया फिर भी यह तुम्हारे सा थोने वाला हाथ सा नहीं रोक पाएं तु हमेशा नास्तिको जैसी बाते करता है यह क्यों नहीं सोचता की दुरहटना में मेरी जान बच गए भगवान की क्रिपा न होती तो मैं मर जाती तुम फालतू की अंद्विश्वासी हो आभा की उपर पेटी बहू की समझाने का कोई असर नहीं पड़ता था वो पैर के दर्द से कराहती हुई गिसट कर बाल्टी भर पानी से गड़ेश जी की तामबे से बनी प्रतिमा को रेट से मांच कर दोती और आठी उतार कर लटू का भोग लगाती तब जाकर भोजन का कौर उनके गले से नीचे उतरता था तनू को अटपटा लगता की ऐसे तो माजे का कष्ट और अधिक बढ़ जाएगा एक दीन तनू दर्वाजे के बाहर खड़े ठेले वाले से सबजी खरीद रही थी कि तभी उसकी नजर एक लड़की पर पड़ी लड़की ने फटे पुराने कपड़े पहने हुए थे और नोकरानी जैसी लग रही थी तनू ने पुकारा तो वह लड़की उसके नज़दी चली आई पुछ दाच करने पर पता लगा की उसका नाम माया है और वह कुछ घरों में बरतर कपड़े दोने वा सफाई का काम करती है तनू ने उससे दो सो रुपे महीने पर माजी का पुरा काम करना तै कर लिया और सकती से ताकीद कर दी कि वह घर के किसी अनसदस्य के भाकावे में आकर माजी का काम नहीं छोड़ेगी माया ने उसी दिन से माजी का काम करना सुरू कर दिया उनका कमराध होया पिस्तर की चादर बदली और पैरों की मालिस की माजी छोटी बहु का अपने प्रती प्रेम देखकर उसी से गदगद हो उठी और देर तक बहु को आजिलवात देती रही तथा उसकी प्रसंसा करती रही सास द्वारा तनु की प्रसंसा सुनकर बड़ी बहु लीना जल भून कर राक हो गई और कहे बिना नहीं चुकी कि छोटी ने अपने पास से दोस रुपे महीने नोकरानी पर खर्च करके कोई दीर नहीं मार लिया वह क्या घर के लिए कम खर्च कर रही है पूरे दीन की नोकरानी तो उसी के पैसों की है तनु जठाने की बात पर का बुरा न मान कर उसे समझाती रही कि दीदी हम दोनों माँ जी की बेटियों की समान है उनकी किसी बात का बुरा नहीं मानना चाहिए लीना बदली की आग में जुलस्ती रही उसे बुरा लगता की सास ने तनु की रखी नोकरानी की जितनी प्रसंसा की उसे आधी भी कभी उसके माईके से मिले दहेज की नहीं की थी लीना चिड़ती रही और तनु को नीचा दिखाने की ताक झाक में लगी रही सास कास ने तनु के तन्मन में हिलोरे भर देता उसने पती से कह दिया की वह अपने खर्च में से कटोती करकी माया का वेदन चुकाती रहेगी कम से कम सास को अराम तो मिल रहा है धीरे धीरे माया आभा के साथ सगी बेटी जैसी खुल मिल गई और असोई में जाकर उनके लिए चाय वा फुलके बना लाती खिचड़ी बना कर अपने हांस से खिला देती एक बार माया को किसी काम के सिलसिले में चार दिन की छुट्टी लेनी पढ़ गई तो आभा की परिसाने अधिक बढ़ गई अब तो उन्हें अपने हाथों पाने की बाल्ती उठाने की आदत भी छुट चुकी थी ऐसे में पूजा घर की सफाई दुलाई किस प्रकार से की जाए तनु की भी हालत ऐसे नहीं थी कि वा कुछ काम कर सके क्योंकि वा गर्ब वस्था में चक्कर और उल्टियों से परिसान थी फिर डाक्टर ने उसे वजन उठाने के लिए मना कर रखा था मा की परिसानी को देख कर बेटों ने उनके पूजा घर में ताला लगाती हुए कह दिया कभी दो चार दिन गडेश जी को भी अराम कर लेने दो माया आयेगी तो सफाई थुलाई कर लेना पूजा घर में ताला डाले अभी तीसरा दिन ही पीता था कि उस बंद कमरे से आती बद्वु के कारण घर में बैठना कठीन हो गया सायद कोई चूहा मर कर सड़ गया था मा की चिंता वा बैचैनी देखकर बेटों ने पूजा घर की चावी मा को थमा दी और अपने काम पर चले गए कडेश जी की प्रतिमा से चिपके सड़े चूही की जिस्म पर रेंगते कीडों को देखकर किसी की भी हिम्मत पूजा घर की सफाई करने की नहीं हुई ऐसी गंदगी को कौन हाथ लगाए घर की लोगों ने जब जमादार को बुला कर चूहा फिकवाने की बात की तो मा जी बिदक गई और बोली हमारे पूजा घर में जमादार के जाते ही उसकी पवित्रता नश्ट हो जाएगे जमादार तो साक्षा चांडाल का रूम होता है वह बेटों पर क्रोधित होती रही कि यदि वे पूजा घर में ताला बंद नहीं करते तो वहाँ चूहा नहीं मरता बेटे कहते रहें तुम थाले भरभर कर लटू गरेश जी को भोग लगाती हो तब ही पूजा घर में इतने अधिक चूहे हो गए है और यह कैसे भगवान है जो चूहों से अपनी रच्छा नहीं कर पाएं तो अपने भगतों की रच्छा कैसे करेंगे मा और बेटों में सड़े चूहे को लेकर बाद भी बाद चलता रहा पर आभा किसी भी प्रकार नीच जाती के आदवी से गडेश जी की प्रतिमा कासपर्स कराने को तयार नहीं हुए पूरा दिन घर के लोग पुरानी नौकरानी को डान टपट कर मरा चूहा उठाने को तयार करते रहें पर वह कहती रही कि यह काम माया का है वही करेगी अगले दिन सुबह माया आए सभी ने चैन की सांस ले वह आते ही फूजा घर की सफाई में जुट गई उसने दुरांत पुरांत चुहा उठा कर फेक दिया और गड़ेश जी की प्रतिमा को पहले दो रेत से रगड कर साफ किया फिर साबुल लगा कर नहलाया फिनायल डाल कर पूजा घर की धुलाई की वक्कई अगरबतिया जला कर गड़ेश जी के सामने रख दी आवा मुगद भाव से माया को देखती रही और उसके काम की सराहना करके बार बार प्रसंसा करती रही माया सफाई का काम पूरा करके दो गिलासों में चाय डाल कर ले आई एक माजी को थमा दिया और दूसरा अपने मूँ से लगा कर चाय पीती हुई लापरवाही से बोली अम्मा क्यों हमारी इतनी तारीफ करती हो मरा हुआ चुहा हम नहीं फेकेंगे तो कौन फेकेगा सफाई करना तो हमारा खानदानी काम है हमारे दादा मनसी बल्दी की सफाई कर्मचारी थे मास बताल में मरीजों की गंदगी फेकती है पिता और चाचा मुर्दा घर की लासेट होते हैं माया के मुँ से उसकी खांदान की बखान को सुनकर माजी की बोलती बंद होने लगी वह लड़कडाती जबान से पूछने लगी माया तेरी जात क्या है? हम बालमिकी है माजी माया ऐसे बोली जैसे कितनी बड़ी पंडा पुरो ही थो बालमिकी यानी की जमादार हाँ अम्मा आप चाहे तो कह लो वैसे हम हैं तुम बालमिकी आपनी रमायड में पढ़ा होगा कि बालमिकी के आस्रम में सीता माता रही थी उनकी लोकुस वही पैदा हुए थे माया की बाते आभा के कानों से टकरा कर वापस लोड रही थी एक ही बात उनकी समझ में आ रही थी कि माया अच्छूत कन्या है और उनके पुजा घर की सफाई अब तक उसी के हाथों से हो रही थी हाई सब कुछ अपवित्र हो गया माजी करा उठी थी तनूर सोई घर से माया की तरफ लपकी की किसी परकार से उसे चुप करा सके पर माया तो न जाने क्या क्या उगल चुकी थी और सकपकाई जड पड़ी माजी से वाप पूछ रही थी क्या हुआ अम्मा लीना को आज बदला चुकाने का आउसर मिला था फटाक से आकर उसमें माया के काल पर जोर से तमाचा जड दिया कलमुही कैसी भोली बन रही है पूछ रही है क्या हुआ अरे क्या नहीं हुआ तुने माजे का सारा धर रष्ट कर दिया गलती तो सारी छोटी बहु की है जान भूज कर घर में जमादारिन को ले आई लीना डाटने के अंदाज से बोली तनुभै से थर थर काप रही थी कितनी बड़ी गलती हो गई उससे वह माया को काम पर रखने से पहले उसकी जाति पूछना भूल गई थी बहु वह सास के पैर पकड़ कर रोने लगी माजी मुझे माफ कर देजे बहुत बड़ी गलती हो गई है मुझसे माया भी रो रही थी बड़ी वहु ने इतनी जोर से तमाचा मारा था कि उसका गाल लाल हो गया था उस पर उंगलियों के निसान उभर आये थे अच्छा अब हम चले अम्मा हमसे गलती हो गई हमने मरा चूहा फेक कर गलती की अपने खांदान की प्रसंसा करके गलती की हम अपनी गलती की माफी मांगते हैं अम्मा हमें अपनी पगार भी नहीं चाहिए माया उठकर दर्वाजी की तरफ चल दी माजी को जैसे खोस आया लपक कर माया का हाथ कस कर थाम लिया और बोले अम्मा को किसके सहारे छोड़ कर जा रही है अभी मेरा आखरी वक्त नहीं आ गया कि तू छोड़ कर चल दी और छोटी बहु तुमसे कोई गलती नहीं हुई है यह रोना बंद करो और जाकर मुह दोलो क्या माजी आप तनु आश्चर से अटक अटक कर बोले उसकी समझ में माजी का या बदला हुआ रूप नहीं आ रहा था बाजी उल्टी पढ़ दी देख लीना चुप चाप उपर चली गई माया की रूलाई फिर से फूट पड़ी थी बरवा खुशी के आशू थे अम्मा तुमने मुझे माफ कर दिया मैंने तुम्हारा पुझा घर अपवित्र कर दिया था माया कुझे से विश्वास नहीं हो रहा था कि उसकी नौकरी बनी रहेगी किसी ने कुछ अपवित्र नहीं किया माजी निहनात्मक स्वर में बोली अपवित्र था तुम मेरे मन बे थी जो अब हमेशा के लिए निकल चुकी है जा बेटी माया तुर सोई घर में जाकर अपने हाथों से मेरे लिए वो अपने लिए रोटी से कर लेया आज हम दोनों एक साथ बैट कर खाना खाएंगे माया दोड़ती हुई रसोई घर में चली गए माजी तनू से कह रहे थी आज से सारी छुवा छुट बन इस माया ने बेटी से बढ़ कर मेरी सेवा की है जरा से बात पर क्या इसे निकाल दू की और अगर यह चली गई तो मैं जीऊंगी कैसे मेरी सेवा मेरी देखवाद कौन करेगा छोटी बहु तुम्हारी या खोज मेरे लिए बहुत लाफदायक सावित हुई है माया ने मेरी बेटी की कमी पूरी कर दी तनु मन ही मन मुश्कुरा रही थी जिठानी चाहे कितनी कोशिस कर ले माजी की प्यार का पलड़ा उसी की तरफ भारी रहेगा दोस्तों आपको हमारी कहानी कैसे लगी आप इसे लाइक, सेर, कमेंट करिएगा और हमारी चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा रोज ऐसी नई कहानिया सुनने के लिए थांक्यू